दोस्तों Subscribe कीजिए Hindi Tutorials को और दबाइए नोटिफिकेशन बेल को ताकि आप देख सकें मेरी लेटेस्ट video सबसे पहले।
Hello friends, हम सभी mobile फ़ोन का इस्तेमाल डेली करते हैं। हम सभी को पता है कि mobile हमारी जो है ज़रूरत बन गई है। mobile के सिवा हम एक भी दिन का गुजारा नहीं कर सकते, क्योंकि फ्रेंड्स अगर mobile हमारे पास दो चार घंटे के लिए भी नहीं होती तो हमारी हालत बहुत ही बेकार हो जाती है, वो आप सभी को पता है। लेकिन फ्रेंड्स हम उसी mobile फ़ोन के साथ कुछ गलतियाँ भी करते हैं। तो आज की इस video में आपको ऐसी दस गलतियों के बारे में बताने वाला हूँ जो आप अपने mobile फ़ोन के साथ करते हैं। तो आज की ये video ज़रूर आप last तक देखिए, क्योंकि आज की इस video में जो बात बताया हूँ वो बहुत ही आपके लिए इम्पोर्टेंट भी है और ये कहीं आपको मिलेगी भी नहीं। तो फ्रेंड्स चलिए video स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स आपसे एक छोटी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल Subscribe नहीं किया तो आप प्लीज़ मेरा चैनल Subscribe कर लीजिए। Subscribe करने का कोई पैसा नहीं लगता है, बिल्कुल फ्री होता है। तो चलिए फ्रेंड्स video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली गलती फ्रेंड्स हम ये करते हैं कि हम अपनी सारी जो ऑनलाइन डेटा जो है सेव करते हैं, लेकिन फ्रेंड्स हमें ये नहीं पता अगर मान लीजिए वो साइट क्रैश हो गई या फिर क्लोज हो गई तो हमारी सारी डेटा जो है गायब हो जाएगी और हमारी इससे डेटा जो है लीक होने का भी खतरा बढ़ जाता है, जिससे हमारी जो है हैकर के पास पूरे की पूरी डेटा जो है पहुंच जाती है। तो हमें ऑनलाइन डेटा भी ज़्यादा सेव नहीं करना चाहिए। दूसरी गलती, हम अपने फ़ोन को डेली अपडेट नहीं करते। मतलब जब भी हमारे फ़ोन का अपडेट आता है तो हम अपडेट नहीं करते हैं, हम उसे अनदेखा कर देते हैं, सोचते हैं कि अपडेट करने से क्या होगा, फालतू में एमबी जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर हम अपने फ़ोन को अपडेट नहीं करेंगे तो हमारे फ़ोन में जो है सिक्योरिटी फीचर्स भी सही नहीं रहेगा और हमारा फ़ोन जो है धीरे धीरे मतलब हैंग करने लगेगा, उसकी स्पीड भी कम होती जाएगी और हमें जो नए नए फीचर्स आएंगे उसका इस्तेमाल करने को भी नहीं मिलेगा। तो हमें डेली मतलब हर समय अपना फ़ोन जो है अपडेट करना चाहिए। तीसरी जो गलती है हमारी है, हम ख़तरनाक एप्लीकेशन को अपने mobile फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं। मतलब जो जिसमें वायरस ज़्यादा होता है, जो ऐसे कोई भी एप्लीकेशन है उसमें वायरस बहुत ज़्यादा है, उसकी रेटिंग जो है थ्री पॉइंट से कम है, तो ऐसे एप्लीकेशन को अपने mobile फ़ोन में नहीं इंस्टॉल करना चाहिए। इससे इंस्टॉल करने से हमारा mobile जो है हैंग करने लगता है, उसकी स्पीड भी कम हो जाती है और इसका सीधा इफेक्ट जो है हमारे रैम पे पड़ता है, जिससे हमारा रैम जो है ख़राब हो सकता है। चौथी गलती यह है कि हम अपने फ़ोन का बैकअप नहीं रखते। अगर हम अपने फ़ोन का बैकअप नहीं रखेंगे तो उससे क्या प्रॉब्लम होगा मैं आपको बताता हूँ। अगर मान लीजिए आपका फ़ोन चोरी हो गया तो आपका सारा का सारा डेटा जो है गायब हो जाएगा, मतलब आपसे दूर हो जाएगा। तो उसे वापस पाने के लिए आपको अगर बैकअप रखे रहेंगे तो दूसरे mobile फ़ोन में भी आप ले सकते हो। अगर आप बैकअप रखेंगे ही नहीं तो आपको दूसरे mobile फ़ोन में कहाँ से आपका पूरा डेटा मिलेगा। तो इसलिए हमें बैकअप जो है अपने mobile फ़ोन का ज़रूरी रखना चाहिए। पांचवी जो गलती है ये बहुत ही बड़ी गलती है और हम हमेशा करते रहते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर मान लीजिए हम अपने फ़ोन को चार्ज में लगाए हैं या फिर इंटरनेट चला रहे हैं, हमारा फ़ोन जो है गर्म हो रहा है, तो हम अपने mobile फ़ोन को गर्म होने देते हैं। हमें लगता है कि mobile फ़ोन गर्म होने से क्या होगा, लेकिन फ्रेंड्स आपको मैं बता दूं कि अगर आपका mobile फ़ोन जो है गर्म हो रहा है, ओवर हीट हो रहा है, तो उससे आपके mobile फ़ोन को सबसे बड़ा इफेक्ट आपकी बैटरी पे पड़ता है कि जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपका mobile फ़ोन ज़्यादा से ज़्यादा ओवर हीट हो रहा है, इससे आपका बैटरी जो है ख़राब हो जाएगी और बैटरी ख़राब होने के साथ साथ आपका जो है मोबाइल डैमेज होने का पूरा खतरा है। और इससे आपको पता ही है कि अगर बैटरी डैमेज होता है या फिर अगर बैटरी फूलने लगा तो ब्लास्ट भी हो सकता है। तो इससे बचने के लिए आप अपने mobile फ़ोन को ओवरहीट होने ना दें। छठी गलती यह है कि हम हमारे फ़ोन में स्क्रीन प्रोटेक्टर का उपयोग नहीं करते। इससे हमारे स्क्रीन पे क्रैश आ जाते हैं और हमारे स्क्रीन का डैमेज होना पक्का है, क्योंकि अगर हम अपने mobile फ़ोन में गोरिल्ला ग्लास का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो हमारा mobile फ़ोन एक बार गिरेगा तो उसका स्क्रीन या फिर डिस्प्ले चला जाएगा। अगर गोरिल्ला ग्लास या फिर कोई भी हम नॉर्मल ग्लास अपने mobile फ़ोन पे लगाए रहेंगे तो इससे हमारे स्क्रीन का जो है ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल होगा और एक बार गिरने पे भी हमारा स्क्रीन जो है सेफ रहेगा। सातवीं गलती हम यह करते हैं कि हम अपने mobile फ़ोन में स्क्रीन लॉक नहीं लगाते। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोग को मैंने देखा है कि वो अपने mobile फ़ोन में स्क्रीन लॉक नहीं लगाते, क्योंकि वो सोचते हैं कि बार-बार कौन स्क्रीन लॉक को ओपन करेगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप स्क्रीन लॉक नहीं लगाएंगे तो आपका पर्सनल डेटा या फिर कोई पर्सनल फ़ोटो कोई दूसरा देख भी सकता है या फिर अपने मोबाइल में ले भी सकता है। तो इसलिए आप अपने mobile फ़ोन में ज़रूरी है कि स्क्रीन लॉक लगा के रखें और वो स्क्रीन लॉक थोड़ा हार्ड रखें और किसी को बताए भी ना। आठवीं गलती हम यह करते हैं कि हम कोई भी ब्राउज़र उपयोग करते हैं तो उसमें जो हम हिस्ट्री सर्च करते हैं वो क्लियर नहीं करते। जी हाँ दोस्तों, अगर मैं आपको बता दूं कि अगर हम कोई हिस्ट्री मतलब कोई साइट ओपन किए हैं उसकी हिस्ट्री हम क्लियर नहीं करेंगे तो उसके जो वायरस होंगे वो हमारे mobile फ़ोन को इफ़ेक्ट करते हैं, जिससे हमारा mobile फ़ोन का स्पीड कम हो जाता है और इसमें जो है वायरस का ख़तरा जो है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसलिए हमें ज़रूरी है कि अपने mobile फ़ोन के ब्राउज़र को हमेशा क्लियर करना चाहिए। नौवीं गलती हम यह करते हैं कि बारिश में हम अपने mobile फ़ोन का ध्यान नहीं रखते। जी हाँ दोस्तों, अगर हम बारिश में अपने mobile फ़ोन का ध्यान नहीं रखेंगे, हमारा mobile फ़ोन अगर वाटरप्रूफ नहीं है तो इसमें क्या होगा, हमारे mobile फ़ोन में पानी चला जाएगा। पानी चला जाने से हमारे mobile फ़ोन का जो है हार्डवेयर है वो एकदम पूरी तरह से ख़राब हो जाएगा, जिससे हमारा मोबाइल जो है एकदम पूरी तरह से जो है डैमेज हो जाएगा। तो फिर आपका इसमें लॉस होगा, आपका पैसा भी जाएगा और आपके mobile फ़ोन में जो डेटा सेव रहेगा वो सारे के सारे जो है चले जाएंगे। तो इसलिए हमें अपने mobile फ़ोन का बारिश में ध्यान रखना चाहिए। दसवीं गलती यह है जो हम अक्सर करते रहते हैं, बहुत से लोगों को मैंने देखा है कि वो यूएसबी से अपने mobile फ़ोन को चार्ज करते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि आपका mobile फ़ोन जो है यूएसबी से चार्ज करने के लिए नहीं है, वो सिर्फ आपको चार्जर उसके लिए दिया गया है। तो आप अपने mobile फ़ोन के चार्जर का ही इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि आप अगर ऐसा करेंगे तो आपके mobile फ़ोन का चार्जर जिससे आप चार्ज करते हैं वो ख़राब होने का पूरा का पूरा खतरा रहता है, जिससे फिर आपको पैसा देके उसे वापस से रिपेयर करवाना पड़ेगा। तो इससे बचने के लिए आप नॉर्मली अपने चार्जर का इस्तेमाल करें, ना कि यूएसबी केबल का। यूएसबी केबल हमें जिसके लिए दिया गया है उसी के लिए हमें उसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये मेरे दस tips जो है अच्छे लगे होंगे। अगर ये मेरे दस tips अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ video को हिट करना ना भूलें और मेरे इस चैनल को Subscribe तो बिल्कुल करना ना भूलिए, क्योंकि Subscribe करना एकदम बिल्कुल फ्री है। आप सिर्फ Subscribe बटन पे क्लिक कर दीजिए।